नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में Realme GT Neo 6 5G vs Xiaomi Mix Flip 5G का फुल डेप्थ कंपैरिजन करने वाले हैं। इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दूसरे स्मार्टफोन की जानकारी भी आपको वीडियो के लास्ट में देंगे। सबसे पहले बात करते हैं दोनों फ़ोन के डायमेंशन की। दोनों फ़ोन की लेंथ की बात करें तो Neo 6 में 6.38 इंच जबकि Mix Flip में 6.59 इंच की लेंथ मिलती है। विड्थ की बात करें तो Neo 6 में 2.96 इंच जबकि Mix Flip में 2.91 इंच की विड्थ मिलती है, जो कि Neo 6 से कम है। बात करें थिकनेस की तो Neo 6 में 0.34 इंच जबकि Mix Flip में 0.3 इंच की थिकनेस मिलती है। अब बात करते हैं वेट की तो Neo 6 में 191 ग्राम्स जबकि Mix Flip में 190 ग्राम्स का वेट देखने को मिलता है, जो कि सेम जैसा ही है। चलिए अब हम डिस्प्ले की तुलना करते हैं। डिस्प्ले टाइप की बात करें तो Neo 6 में AMOLED जबकि Mix Flip में फ्लेक्सिबल AMOLED की डिस्प्ले मिलती है। डिस्प्ले साइज की बात करें तो Neo 6 में 6.78 इंचेस जबकि Mix Flip में 6.86 इंचेस मिलती है। डिस्प्ले रेजोल्यूशन Neo 6 में 1264x2780px FHD+ और Mix Flip में 1224x2912px मिलता है। Screen to body ratio Neo 6 में 91.22% जबकि Mix Flip में 87.45% मिलता है। बात करें PPI density की तो Neo 6 में 450 पिक्सेल प्रति इंच जबकि Mix Flip में 460 पिक्सेल प्रति इंच मिलती है। अब देखते हैं डिस्प्ले के अन्य फीचर्स यानी विशेषताएं की, जो कि मोबाइल फ़ोन का महत्वपूर्ण हिस्सा है। अब बात करते हैं सबके पसंदीदा फीचर्स कैमरा की। दोस्तों, सबसे पहले बात करें मेन कैमरा की तो Neo 6 में दो कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि प्राइमरी कैमरा और आखिर में 8 MP f2.2 ultra wide angle camera देखने को मिलता है। और Mix Flip की बात करें तो इसमें भी हमें दो कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि प्राइमरी कैमरा और आखिर में टेलीफोटो कैमरा देखने को मिलता है। बात करें वीडियो कैमरा की तो दोनों फ़ोन में 11 डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते हैं। अब बात करें फ्रंट कैमरा यानी कि सेल्फी कैमरा की तो दोनों फ़ोन में सिंगल कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि 4 डिफरेंट फीचर्स मिलते हैं। आइए अब बात करते हैं हार्डवेयर के बारे में, जिसमें हम CPU, GPU और RAM की जानकारी देखेंगे। हार्डवेयर में सबसे पहले CPU, जो कि स्पीड के हिसाब से देखा जाए तो फ़ोन में सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है, उसकी डिटेल्स देखते हैं।
GPU की बात करें तो Neo 6 में Adreno 735 जबकि Mix Flip में Adreno 750 मिलता है। चिपसेट की बात करें तो Neo 6 में Qualcomm Snapdragon 8 Gen 3 और Mix Flip में Qualcomm Snapdragon 8 Gen 3 मिलता है। बात करें रैम की तो दोनों फ़ोन में सेम ही 12 GB RAM मिलती है। बात करें इंटरनल मेमोरी जिसको हम स्टोरेज भी कहते हैं वो दोनों फ़ोन में सेम ही 256 GB storage मिलती है। एक्सपैंडेबल मेमोरी दोनों फ़ोन में नहीं है। ऑपरेटिंग सिस्टम दोनों फ़ोन में Android V14 देखने को मिलती है। बैटरी Neo 6 में 5500 mAh जबकि Mix Flip में 4780 mAh देखने को मिलती है। आइए अब मेन फीचर को देखते हैं। कलर्स की बात करें तो दोनों फ़ोन में सेम ही 3 कलर्स ऑप्शन देखने को मिलते हैं। सब इन्फॉर्मेशन देखने के बाद बात करें प्राइस की तो Neo 6 12 GB RAM 256 GB storage के साथ 35,090 रुपीस में मिल जाता है। और बात करें Mix Flip की तो वो 12 GB RAM 256 GB storage के साथ 75,000 रुपीस में मिलता है। दोस्तों अब बात करते हैं प्रॉन्स एंड कॉन्स यानी कि फ़ायदे और नुकसान की तो दोनों फ़ोन में 8 फ़ायदे और 6 नुकसान देखने को मिलता है। फाइनली बात करें है रिजल्ट की तो डिस्प्ले में Mix Flip आगे है, मेन कैमरा में दोनों फ़ोन सेम ही है, फ्रंट सेल्फी कैमरा में दोनों फ़ोन सेम ही है, परफॉर्मेंस में Mix Flip आगे है। दोस्तों अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे फ़ोन को भी देख लेते हैं। पहले कॉम्पिटिटर फ़ोन की बात करें तो उसमें Samsung Galaxy S24 5G है, दूसरा Google Pixel 8a 5G है, तीसरा Motorola Edge 50 Fusion 5G है और लास्ट कॉम्पिटिटर फ़ोन की बात करें तो उसमें Realme GT 6T 5G है। और ये सारे फ़ोन की डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। प्रिय दोस्तों, अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो कृपया इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।